हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel free astrology and palm reading में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इस 26 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे और इनके क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। सबसे पहली चीज़ मैं बता दूँ कि ये इंडिपेंडेंट हैं और मैंने इनका दोनों पाम देखा, इसी वजह से मैं इनके राइट पाम से इनका एनालिसिस कर रहा हूँ। और इनका दो तीन क्वेश्चन मूल क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये है कि इन ये अभी गवर्नमेंट फील्ड का प्रिपरेशन कर रही हैं और कुछ कुछ नंबरों से ये चूक जाती है, क्या उसके क्या इंडिकेशंस आ रहे हैं, आगे मैं कर पाऊँगी। इनको गजेटेड ऑफिसर का पोस्ट चाहिए अपने जीवन में और इनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, इन, इनको एक घर खरीदना है। तो क्या उसके क्या चांसेस बन रहे हैं, क्या मैं कब तक खरीद पाऊँगी या फिर आगे कैसे योग है घर मकान बनाने के, प्रॉपर्टी बनाने के। तीसरा तो इनका क्वेश्चन है कि मैं चैरिटी करना चाहती हूँ और मैं बच्चों को दान देना चाहती हूँ, उसका मैं वजह आपको बताऊँगा आगे चल के। तो मैं बच्चों को दान देना चाहता हूँ, चैरिटी करना चाहती हूँ, मैं बच्चों के लिए कुछ करना चाहती हूँ, जो अनाथ बच्चे हैं, जो अपने फैमिली इस मामले में परेशान हैं, उनके लिए मैं कुछ करना चाहती हूँ। उसके बाद फिर मैं इनके पाम पे एक ऐसी साइंस दिखाना चाहूँगा जो साइन वाकई में वरीड साइनें मानी जाती हैं, ठीक है। तो ये जो वरीड साइनें हैं मैं आपको दिखाऊंगा, ये देखो आप, ये इनके पाम पे बन रहा है केतु माउंट पे मोल। तो यहाँ आपको फील हो रहा है ये मोल। तो जब ऐसा मोल कुछ बने किन्हीं के पाम पे तो ये कुछ टेंशन्स लाता है जीवन में। तो जो मेरा प्रेडिक्शन है मैं वही दूंगा आप लोगों को, और अगर आप मेरे प्रेडिक्शन से आप लोगों को तकलीफ़ है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। और मैं ये जो भी प्रेडिक्शंस दूंगा वो मेरे एक्सपीरियंस और इनसे भी मैंने कंफर्म करी। तो जब मेरी कन्वर्सेशन इनसे हुई थी तो मैंने इनसे दो तीन चीज़ पूछा, इस मोल का इफेक्ट जो मैं जानता हूँ उसके अकॉर्डिंगली मैंने इनसे दो तीन क्वेश्चंस करा, तो मुझे कहीं ना कहीं सही जवाब मिला, क्योंकि मैंने उनसे वो फोर्सफुली ये क्वेश्चन करा था। तो देखो क्वेश्चन क्या था, क्या आपके बचपन की लाइफ बहुत ख़राब बीती होगी और आ, का क्या आपके बचपन की लाइफ में आपने बहुत सा कष्ट झेला होगा? तो इनका आंसर था जी हाँ, बहुत ज़्यादा कष्ट झेला और कहीं ना कहीं इनके आँख से आंसू आ गए। सेकेंडरी जो मैंने इनसे क्वेश्चन करा कि क्या आपके जहन में आपके जो पास्ट की बीते हुए कुछ बुरी यादें हैं वो हमेशा आते रहती हैं, तो इनका भी जो आंसर था वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव आंसर था। तो मुझे ऐसा क्यों लगा? देखो भाई भाई लोग कि अगर केतु पर मोल बन जाए तो उसके दो तीन इफेक्ट्स आते हैं। पहले तो अगर वो आप देखो उसका पोजीशन का है, तो जहाँ पर इस केतु में मोल बना हुआ है, जिस पोजीशन में मोल बना हुआ है, ये दर्शाता है कि इनका बचपन का जीवन ठीक नहीं बीता होगा, काफ़ी कष्ट इन्होंने झेला होगा अपने बचपन के लाइफ में। सेकेंडरी जो इनका, जो मैंने इनसे पूछा कि ऐसा मैंने क्यों पूछा कि वह केतु छाया ग्रह है, शैडो प्लेनेट है, राहु और केतु दोनों, तो ये दोनों भ्रम में रखते हैं, मति भ्रम करते हैं और ऐसे कुछ यादें यादें छोड़ जाते हैं जो इंसान को काफ़ी परेशान करें।
तो इसलिए इसी वजह से मैंने इनसे दूसरा भी क्वेश्चन करा कि क्या आपके जहन में कुछ पास्ट की बुरी यादें चलती रहती हमेशा? तो इन्होंने कहा जी हाँ, सोते जागते उठते सब समय मैं इस चीज़ को सोचते रहती हूँ। तो कहीं ना कहीं ये केतु मोल पे इफेक्ट है और कहीं ना कहीं जहाँ पर इनका केतु का मोल है, केतु पे मोल है, उसके अकॉर्डिंगली इनके फैमिली टेंशन्स काफ़ी दर्शा रहे हैं इनके पाम पे। तो ये तीन चार चीज़ें मेरे अकॉर्डिंगली इनके साथ घटित होती होंगी और ऐसे लोग थोड़े बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, मतलब थोड़ी बहुत भ्रम में जीते हैं और कुछ ऐसी यादाएँ यादें इनको अक्सर परेशान किया करती हैं जिनका कोई मतलब नहीं बनता जीवन में। तो जहाँ पर इनका मोल है इनके लिए ये साइड इफ़ेक्ट्स लाएगा और मति भ्रम की स्थिति बनेगी कभी कभार कि इनको लगेगा सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन कभी कभार नहीं होगा और कभी कभी लगेगा कि कुछ ठीक नहीं है, कुछ ठीक नहीं है, लेकिन वो चीज़ें ठीक होंगी। तो ये कुछ इंडिकेशंस बनेंगे। जैसा मैंने पहले बताया कि पामिस्ट्री एक चीज़ से नहीं होती, तो मैं इनके विषय में जब इनका पाम एनालिसिस करूँगा तो फिर आगे भी कुछ और चीज़ें मैं बताऊँगा। अब इनके सवालों पर चलते हैं कि इनका मेन सवाल क्या कह रहा है। तो आप इनका जो क्वेश्चन था कि गवर्नमेंट फील्ड के योग, तो देखो गवर्नमेंट फील्ड के योग के लिए मैं दो तीन चीज़ें पाम पे देखता हूँ। सबसे पहले चीज़ मैं क्या देखता हूँ, जुपिटर की स्थिति प्रबल हो और साथ साथ सूर्य की भी कंडीशन अच्छी हो। तो इनके पाम पे जुपिटर भी मीडियम अवस्था में है और सूर्य भी ठीक ठाक अवस्था में है। तो देखो एक चीज़ तो प्रॉमिस की इनके पाम पे कि हाँ गवर्नमेंट फील्ड के लिए एक एलिजिबिलिटी तो आई। सेकेंडरी मैं देखता हूँ सूर्य रेखा। अगर पाम पे सूर्य रेखा बने तो इंसान मेहनत करता है, लेबोरियस होता है, कहीं ना कहीं मान सम्मान जस की प्राप्ति भी होती है। तो इनके पाम पे सूर्य रेखा फील करोगे तो एक बन रही है, तो ये अच्छी इंडिकेशंस है। दो तीन चीज़ें पाम पे पॉजिटिव वे में जा रही है। सेकेंडरी उस पीरियड में उस समय आपके लाइफ लाइन पे कोई प्रोग्रेस लाइन हो तो वेल एंड गुड, नहीं हो भी तो कोई बात नहीं, लेकिन इनके पाम पे है। इनके छब्बीसवें वर्ष से इनका प्रोग्रेस लाइन इनके साथ में चला है और दो तीन प्रोग्रेस लाइन के साथ चली हुई है। तो कहीं ना कहीं ये भी चीज़ इंडिकेट कर रही है कि ऐसे जातक या जातिका अपने जीवन में गवर्नमेंट फील्ड के सेक्टर में ज़रूर जा पाते हैं। चौथी मैं देखता हूँ कि भाग्य रेखा का उस पीरियड में साथ होना अति आवश्यक है। तो भाग्य रेखा भी काफ़ी अच्छी है और कहीं ना कहीं जुपिटर की तरफ बैंड करी तो गवर्नमेंट फील्ड का एक इशारा तो कर रही है। तो देखो गवर्नमेंट फील्ड के योग तो आपके पाम पे है। हाँ एक चीज़ आपके बुद्ध फिंगर छोटी है तो अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस आप लोगों के पास नहीं करती होंगी, बहुत सी चीज़ें आपके दिमाग में चलती होंगी और कभी कभार डिसीजन मेकिंग में भी आपको प्रॉब्लम आती होंगी। तो कंसंट्रेट करें और कंसंट्रेशन में भी कभी कभार थोड़ी बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है, या फिर कोई डिसीजन जल्दीबाजी में ले ली जिसका आपको लगेगा कि मैंने इतनी जल्दी में डिसीजंस क्यों ले ली, जिसका हो सकता है कि आपको साइड इफेक्ट आपको झेलने को पड़े उस डिसीजंस के वजह से। तो मैंने ये भी कंफर्म करा तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव आंसर ही था। फिर गवर्नमेंट सेक्टर के योग के लिए जो मैं देख पा रहा हूँ, इनका लाइफ लाइन पर आप देखो तो बहुत सी प्रोग्रेस लाइन आपको दिख पा रही होगी। तो देखो प्रोग्रेस तो है जीवन में, थोड़ी बहुत राहु लाइन भी है हल्की हल्की सी, तो जो उतनी कोई प्रबल नहीं है तो विशेष टेंशन नहीं आएगा, लेकिन प्रोग्रेस तो दिख रही है मुझे। तो प्रोग्रेसिव आपकी इंडिकेशंस हैं आपके पाम पे और आप गवर्नमेंट फील्ड में जा सकती हो। बस मेहनत करो, क्योंकि मेहनत करना बहुत ज़रूरी है। मेहनत करोगी तो योग बन रहे हैं आपके पाम पे, फुलफिल होने के काफ़ी चांसेस हैं।
फिर अब मैं इनका सेकंड क्वेश्चन था घर। देखो घर मकान के तो योग आपके जीवन रेखा से भी दिख रहे हैं, यहाँ पर भी अगर कोई ट्रायंगल बने, यहाँ पर भी ट्रायंगल है, यहाँ पर भी हल्का ट्रायंगल का फॉर्मेशन है, तो एक क्या दो तीन बना सकती हो आप घर मकान के योग। और जो आपका ड्रीम प्रोजेक्ट है भाग्य रेखा के साथ एक स्क्वायर का भी फॉर्मेशन है और एक बड़ा सा स्क्वायर भी है, तो जो ड्रीम प्रोजेक्ट है वो भी होने के प्रबल चांसेस हैं आपके पाम से, ठीक है। तीसरा था चैरिटी। चैरिटी क्यों करने का इनको मन किया? देखो चैरिटी करने के लिए सबसे पहला चीज़ तो इन्होंने बचपन में कुछ चीज़ें अपने लाइफ में देखी, तो पहला चीज़ तो वो इनके दिमाग में सेट कर गई कि जो कष्ट मैंने देखा तो अगर मैं किसी का मदद कर पाऊँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूसरी चीज़, अगर आपकी हार्ट लाइन की ब्रांच जुपिटर तक चली जाए तो ऐसे लोग को दान पुण्य करने में काफ़ी इंटरेस्ट होता है, तो ऐसे लोग काफ़ी दानी पुण्य नेचर के होते हैं, इसलिए इनको चैरिटी की तरफ भी इनका मन गया। और जो पहली मेन वजह थी वो ये थी कि इनके बचपन के लाइफ में इनके साथ काफ़ी तकलीफ़ों का सामना इनको करना पड़ा, जिस वजह से इनको ये चीज़ें एक करने का शौक़ है, एक अरमान भी है। तो आई होप हमने इनके क्वेश्चन का आंसर किया हो। अब इनके पाम के जनरल एनालिसिस की तरफ चलते हैं और भी कुछ चीज़ें इनके पाम से क्लियर होंगी। तो देखो मैं इनके पाम का दूसरा पिक दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये रहा इनके पाम का दूसरा पिक। तो इनसे माउंट और थंब को थंब से रिलेटेड मैं एनालिसिस करता हूँ। तो देखो गवर्नमेंट फील्ड के लिए एक चीज़ और देखा जाता है थंब। तो देखो इनका थंब कितना स्ट्रांग है, कितना स्ट्रांग है इनका थंब। फर्स्ट फेयर फैलेंस भी अच्छा है, इच्छा शक्ति और लॉजिकल जो माइंड है वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। इच्छा प्लस तर्क शक्ति दोनों अच्छी स्थिति दिख रहे हैं पाम पे। और गवर्नमेंट फील्ड के लिए कहीं ना कहीं अगर आपका थंब सपोर्टिव है ना आपके पाम पे, तो आप हंड्रेड परसेंट समझ लो ऐसे लोग गवर्नमेंट फील्ड में ईजी वे में जा सकते हैं, क्योंकि थंब कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट सेक्टर के योग को, और आपके पाम में आप कितने बैलेंस हो, कितने हिम्मत वाले उसको रिप्रेजेंट करता है। तो थंब आपका काफ़ी स्ट्रांग है और थंब की सेकेंड फैलेंस के भी जो मोटाई है वो भी काफ़ी अच्छी है, थिकनेस काफ़ी अच्छी है, जिसके वजह से अपने सम्मान के हितों की रक्षा करने में आप काफ़ी सक्षम होंगे। फिर इनके पाम पे मैं देखूँ तो इनका फिंगर, तो देखो जुपिटर फिंगर एकदम सैटर्न की तरफ जा रहा है, तो जब सैटर्न की तरफ जुपिटर फिंगर जाए तो हंड्रेड परसेंट समझ लो कैसे लोग धार्मिक आस्था रहती है और अच्छी खासी सॉरी जुपिटर फिंगर अच्छी खासी इनकी प्रबल अवस्था में है, तो अच्छी खासी एनर्जी की फ्लो भी दिख रही है इनके पाम से। सेकेंडरी इनका सैटर्न फिंगर काफ़ी स्ट्रांग है, तो मेहनती भी दिख रही है, और जब यहाँ से सैटर्न फिंगर का उभार कम रहे तो ऐसे लोग काफ़ी लेबोरियस किस्म के होते हैं। तीसरी चीज़ मैं इनका सूर्य फिंगर दिखाना चाह रहा हूँ। सूर्य फिंगर काफ़ी लंबी है, खड़ी है, तो जब सूर्य फिंगर इतनी खड़ी हो तो काफ़ी अच्छी डेडिकेशन और एक कुछ करने की लाइफ में ललक होती है जातकों को। तो हंड्रेड परसेंट समझ लो कि आपकी नेचर जो काफ़ी हिम्मती होगी और हिम्मत से आप काम लेती होंगी। अगर आपके पास कुछ ही अमाउंट में पैसे रहते होंगे तब भी आप सोचती होंगी कि मैं ये काम कर सकती हूँ, मैं निपाटने मैं निपटा लूँगी अपने लाइफ में जो भी मुझे प्रॉब्लम्स है। एक एक नेगेटिव पॉइंट जा रहा है आपके पाम, आपके बुध फिंगर काफ़ी छोटी रह रही है फर्स्ट फोर्थ से सन फिंगर्स के, तो इसके अकॉर्डिंगली आपके जीवन पे हो सकता है कि डिसीजंस मेकिंग थोड़ी बहुत लापरवाही नेचर में। और सबसे बड़ा चीज़ जो इसमें देखा गया है कि ऐसे लोग अपने इमोशंस को दूसरे के पास शेयर नहीं करते, वो अपने दिल ही दिल में दबा के रखते हैं और कहीं ना कहीं उसके एक समय ऐसा आता है कि उसको घुटन हो जाती है उस इमोशंस के चलते। तो मैं इनको सजेशन दूंगा कि कभी कभार थोड़ा सा घूम फिर लिया करिए और बोल बात बात भी कर लिया करिए लोगों से, कहीं ना कहीं ज़रूरी है। और इस बुद्ध फिंगर के लिए पर्सनली मैं कुछ उपाय दूंगा इनको, जो इनके माइंड में जो कंसंट्रेशन और इरिटेशन और कहीं कहीं कम्युनिकेट करने में थोड़ी बहुत समस्याएं आ सकती हैं, तो उनसे इनको निजात मिले। फिर इनके पाम पे देखो प्लैनेट की अवस्था, तो देखो इनका Jupiter planet, Jupiter finger planet medium अवस्था में बैठा है और जुपिटर फिंगर पे कहीं ना कहीं इधर से थोड़ा बहुत दबाव आपको फील हो रहा होगा, तो जुपिटर मीडियम में है और दबाव है तो फैमिली टेंशन से बनी रहती है जीवन में। लेकिन एक मीडियम जुपिटर है तो जब ऐसा जुपिटर हो तो कहनी अनुचित नहीं होगी कि ऐसे जातक के जीवन में जो वैल्यू मान सम्मान है वो मिल जाया करेगा। ठीक है, अब मैं इनका दूसरा पिक ले आता हूँ क्योंकि इस पिक से बहुत सी चीज़ें क्लियर नहीं है, उस पिक में बहुत अच्छी अच्छी क्लियर चीज़ें हुई हैं। तो ये रहा इनका दूसरा पिक। अब देखो जुपिटर पर क्या इंडिकेशंस बने हैं, तो कुछ एक दो आपको ऐसे इंडिकेशंस दिख रहे होंगे, ये गुरु वाले का फॉर्मेशन है, तो मनी मैनेजमेंट में पैसे कहीं कहीं से आ जाएंगे, सपोर्ट भी दर्शाता है, धार्मिक आस्था भी रहती है और लोगों का मदद करने का एक बहुत अच्छा मन भी रहता है जातक को। ठीक है, दूसरा चीज़ मैं इनका देखो सैटर्न, तो सैटर्न यहाँ से आपको हल्का सा दबाव फीला हुआ दबा हुआ फील होगा, तो ऐसे लोग काफ़ी लेबोरियस होते हैं, मेहनती होते हैं, मेहनतकश होते हैं और जीवन में मेहनत करके अपने असीम सफलता को ज़रूर पाते हैं। उसके बाद फिर देखो सैटर्न पे कुछ दो तीन लाइनें बनी हुई हैं और लक लाइन का ब्रांच है, एक सूर्य पर्वत पर जा रही है, तो कहीं ना कहीं फॉरेन जाने के योग दर्शा रहे हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल प्रबल नहीं है तो इसके विषय में चर्चा करना थोड़ा अनुचित बात है। लेकिन दो तीन लाइनें बन रही है तो लास्ट पीरियड में मनी एंटीना है, मनी मैनेजमेंट में करने में काफ़ी सक्षम होते हैं ऐसे लोग। फिर मैं दिखाऊँ उनका सूर्य पर्वत, तो सूर्य पर्वत यहाँ से अच्छा खासा उभार लिए हुए है और ये देखो ये लूप ऐसा बन रहा है। ठीक है, जब ऐसा कोई इंडिकेशन हो तो ऐसे लोग काफ़ी मेहनती होते हैं और मान सम्मान जस की प्राप्ति भी होती है और लोगों को सपोर्ट भी जीवन में अच्छा खासा मिलता है दूसरे से। फिर मैं देखूँ तो इनके सूर्य पर, तो सूर्य पर कुछ लाइनें पैतृक संपत्ति की तरफ से आ रही हैं, तो थोड़ी बहुत पैतृक संपत्ति का साथ मिल सकता है जीवन में, लेकिन उतनी प्रबल नहीं है तो इसके विषय में कहना थोड़ा सा अनुचित है। लेकिन सूर्य लाइन एक प्रबल आपको दिख रही है और एक लाइन यहाँ से भी चली तो एक छोटी छोटी लाइन आपको दिख रही है, वो टैलेंट, टैलेंट शो करता है। ऐसे लोग काफ़ी टैलेंटेड होते हैं और कोशिश करते हैं कंसंट्रेट करने का, और अगर प्रयास करें तो जीवन में हायर अथॉरिटी पोस्ट को भी पाते हैं। और एक दो लाइन सूर्य माउंट से निकली हुई है तो विद्या रेखा रिप्रेजेंट करती है। ऐसे लोग में विद्या अच्छी होती है, अच्छी पाई जाती है। ऐसे लोग अपनी भावनाओं को बेसिक नॉलेज जो होता है वो अच्छे तरीके से व्यक्त कर पाते हैं और बेसिक नॉलेज की वजह से ऐसे लोग मान सम्मान वैल्यू के पात्र होते हैं अपने जीवन में। फिर देखो तो इनके पाम पे सूर्य, सूर्य माउंट पे कुछ ऐसे आपको ट्रायंगल इंडिकेशंस फील हो रहे होंगे, तो इनका ड्रीम प्रोजेक्ट है मैं घर बना पाऊंगी। तो इस सूर्य जो ट्रायंगल इनके पाम पे दिख पा रहा है इसके आधार से आप बनाने के काफ़ी पॉसिबिलिटीज़ आपके पाम पे दिख रहे हैं। अगर आप प्रयास करोगे तो ईजी वे में आप बना सकती हो और 40 वर्ष के बाद इसके मूल प्रभाव आपके जीवन पे आने शुरू भी हो जाएंगे। फिर देखो इनका बुध, तो बुध भी एक मीडियम अवस्था में उभार लिए हुए हैं और बुध पर दो तीन खड़ी लाइनें बनी हुई हैं, तो बुध के नेगेटिव इम्पैक्ट को दूर करने में कहीं ना कहीं ये लाइन इनके लिए काफ़ी सहायक हुआ। तो ऐसे अवस्थाएँ जब किन्हीं के भी बुध पे बनी हो तो कह दो कि उनकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होती है, अगर बुध माउंट छोटा हो तो भी। लेकिन जो बुध माउंट छोटा है उसके कुछ अगर साइड इफेक्ट्स आने हैं लाइफ पे तो वो तो आने हैं, ठीक है, वो थोड़े बहुत आएंगे भावनाओं को व्यक्त न करने के, ये सब टाइप के साइड इफेक्ट्स आ सकती हैं। कभी कभार डिसीजन मेकिंग में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है इस मामले, इस वजह से। फिर इनके पाम पे मैं देखूं तो इनके मंगल को, तो जो मंगल की अवस्था इनके पाम पे बने वो ठीक ठाक है। तो लॉजिकल इंसान होते हैं ऐसे लोग, लॉजिक से कोई बातें समझ सकते हैं, लॉजिकल अगर आप इनको कुछ समझाने की कोशिश करो तो ईजी वे में समझ जाएंगे। हाँ, कुछ एक दो लाइनें आपको दिख रहे होंगे तो फैमिली टेंशन्स और अपने लोगों को कभी ना कभी जीवन काल में धोखा जरूर देता है, वो जिनको वो अपना बहुत अपना समझे, वैसे हो सकता है कि इनके लाइफ में इनको धोखा देते हो। फिर इनके देखो चंद्रमा, तो चंद्रमा जैसे मैंने बताया, चंद्रमा का मैं दूसरे पिक से कर लूँगा, पहले मैं आपको शुक्र दिखाता हूँ। तो इनका शुक्र देखिए आप, तो शुक्र इनका मतलब मीडियम अवस्था में बैठा है, ना कोई बहुत डेवलप्ड है ना कोई बहुत कम है। तो जब मीडियम अवस्था में हो तो एक पर्सनैलिटी दिख रही है, बृहस्पति और शुक्र अगर स्ट्रांग हो तो इंसान पर्सनैलिटी वाइज अच्छा होता है, लेकिन शुक्र पर काफ़ी वरीड की लाइनें बनी हुई हैं। तो जब ऐसे जालीनुमा आकृति बनी हो कि नहीं कभी शुक्र पर, तो सीधा सीधा कह दो कि उनको फैमिली टेंशन काफ़ी परेशान करता है, काफ़ी ज़्यादा। फिर इनके पाम पे देखो तो मंगल, तो मंगल इनका जैसा मैंने बताया मीडियम अवस्था में है, तो एनर्जी की फ्लो अच्छी रहती है और कहीं ना कहीं अगर ऐसा मंगल हो तो थोड़ी बहुत हेल्थ की प्रॉब्लम जातकों को देखनी पड़ती है, कमज़ोरी टाइप की फीलिंग्स, और हो सकता है कभी कभार वीकनेस काफ़ी लगे और थोड़ी बहुत ब्लड प्रेशर की भी समस्या एज होते के साथ आ सकती है। तो इनके लिए मैं इनको रेमेडी दूंगा, थोड़ा एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए आप, वेल मेंटेन करना शुरू कर दीजिए। लेकिन मंगल पर कुछ दो तीन रेखाएं बनी हुई हैं, तो मंगल रेखा जीवन रेखा को सपोर्ट करती है, कहीं ना कहीं इनको जीवन यापन करने में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। इस मंगल रेखा जिनके पाम पे भी है, आप कह दो जीवन रेखा के पावर में इंक्रीजमेंट ही लाती है, ना कि डिक्रीजमेंट। फिर उनके बाद में देखो उनकी लाइफ लाइन, तो बहुत अच्छी लाइफ लाइन है, इतनी अच्छी लाइफ लाइन इंसान को दीर्घायु बनाती है। 75 ईयर्स प्लस मैं काउंट करता हूँ, अब जितना आप आगे बच लो भगवान आपके बीच की बात है, ठीक है। और उसके बाद मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा इनके थंब पर, तो इनके थंब पर कुछ एक प्रबल डिज़ायर्स की एक लाइनें बनी हुई। जब एक डिज़ायर्स की लाइनें बनी हो तो इंसान की ज़्यादा कोई शौक मौज अनुमान नहीं होते, उनके बाद ए, बस एक दो चीज़ होते हैं जो प्रबल होते हैं, जिन जिनको उनको करना है उनका वो एम होता है। जैसा इनके लाइफ पे भी दिख रहा है, जैसा इनसे मैंने कन्वर्सेशन करी तो मुझे सुनने में और मुझे एहसास हुआ इस चीज़ का। सेकेंडरी इनके जीवन रेखा पर देखूं तो यहाँ पर देख लो, ये थोड़ी ये इनकी माइंड रेखा और जीवन रेखा अलग है, तो काफ़ी इंडिपेंडेंट होते हैं, बचपन से इंडिपेंडेंसी आ जाती है जीवन के छठे सातवें वर्ष से ही आप मान के चलो, लेकिन उस समय कोई एज नहीं होता तो उसके विषय में चर्चा करना थोड़ा मूर्खता है, लेकिन इंडिपेंडेंट रहते हैं ऐसे लोग, अपने दिल को करते हैं, अपने मन की मालकिन होती हैं, अपने मन की राजा है, जो मन में आएगा जो दिल में आएगा वही करेंगी।
और इनके बचपन का जो पीरियड है वो थोड़ा मुश्किल भरा हो सकता है, क्योंकि एक राहु लाइन प्रबल कटी हुई थी इनके पीरियड में, ये लगभग इनकी दस वर्ष की आयु थी, तो कुछ थोड़ी बहुत टेंशन होगी। फिर उसके बाद इनके लाइफ में कंटिन्यू चौदह वर्ष के बाद से प्रोग्रेस लाइन स्टार्ट हुआ, तो ये लगभग इनका एज था अठारह वर्ष का, ये प्रोग्रेस लाइन है। तो एक दो तीन चार पाँच, मतलब प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू इनके पाम पे बनी हुई है। तो देखो चांसेस तो हैं कि आप जीवन में सक्सेस ही करोगे और कहीं ना कहीं से आपको सपोर्ट मिल ही जाएगा, क्योंकि भाग्य रेखा भी आपके साथ दी हुई है उस पीरियड में, तो कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट्स मिल भी जाएगा आपके जीवन में। और प्रोग्रेस लाइन रहने का मतलब है इंसान प्रगति ही करता है, आपको सपोर्ट मिल ही जाएगा अगर भाग्य में कोई दिक्कत हो तब भी। और ये इनका जो अभी एज चल रहा है वो देखो पच्चीस वर्ष में एक थोड़ा सा राहु लाइन ने कट कर दिया, तो ये थोड़ी परेशानी भरी होगी पच्चीस वर्ष। लेकिन उसके बाद फिर आप देखो तो एक बड़ी सी प्रोग्रेस लाइन निकली है जो यहाँ तक गई है, तो कोई अच्छी जॉब देने के काफ़ी प्रबल चांसेस हैं और एक दो प्रोग्रेस लाइन और भी हैं, तो ये हो सकता है कि इनके लाइफ में अच्छे जॉब इनको अथॉरिटी पोस्ट इनको दिलवा दे। फिर देखो तो इनके पाम पे और आगे भी प्रोग्रेस लाइन रुकी नहीं, ये भी बहुत बड़ी है, ये छोटी-छोटी लाइनें आपको दिख रही होंगी जीवन रेखा से निकली हुई है। तो जब ऐसी कोई लाइनें निकली तो हो सकता है कि ऐसे इंसान काफ़ी ज़्यादा सोचते होंगे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं माइंड रेखा की हल्की हल्की सी ब्रांच जीवन रेखा से निकली है। ये ना तो प्रोग्रेस लाइन है ना तो राहु लाइन है, जीवन रेखा के पास से हल्की हल्की सी आप देख पा रहे होंगे। हाँ, कुछ कुछ राहु लाइन है, लेकिन कुछ कुछ जो लाइन्स हैं वो हल्की हल्की आपको फील होगी, जैसे यहाँ से ऐसे निकली है। तो कहीं ना कहीं माइंड रेखा की हल्की हल्की ब्रांच है, वो इंसान को ज़्यादा सोचने पर मजबूर करता होगा। तो इसका मैं इनको रेमेडी दूंगा। सेकेंडरी जो इनके पाम पर है वो मैं दिखाऊंगा कि एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन इनके जीवन में लगभग ये सत्ताईसवें वर्ष के अराउंड है। तो अगर आप मेहनत करोगे तो पूर्ण चांसेस हैं कि आप कुछ अच्छा कर पाओ अपने जीवन में। और उसके बाद कंटिन्यू आपके लाइफ में प्रोग्रेस लाइन है। हाँ, कुछ कुछ समय में हल्की हल्की राहु लिखा है तो उतनी कोई प्रबल नहीं है, तो उतना कोई टेंशन वाली बात है नहीं। प्रोग्रेस लाइन ज़्यादा है और ये प्रोग्रेस लाइन बन के कहीं ना कहीं ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी की हुई है इनके पाम पे। तो ये कहीं ना कहीं घर मकान के योग बन बना रहे हैं। और एक राहु लाइन इनकी लाइफ पे है, ये लगभग इनकी एज होगी फोर्टी ईयर्स के अराउंड। तो अभी बहुत टाइम है, आप अभी से रेमेडी करोगे तो ठीक हो जाएगा। फिर यहाँ पर भी एक ट्रायंगल बना हुआ, तो देखो घर मकान के योग तो आ रहे हैं आपके पाम से। अब इनके मैं माइंड रेखा को देखूं तो बचपन में काफ़ी दबाव इनको झेलना पड़ा और कुछ ब्रांचेस इधर भी निकली हुई हैं जुपिटर पर। तो जब ऐसी स्थितियाँ बने तो इंसान काफ़ी दबाव में रहता है। ये लगभग इनकी एज ट्वेंटी ईयर्स तक थी तो दबाव में रही होंगी। उसके बाद माइंड रेखा स्मूथ चला, तो जब माइंड रेखा जुपिटर से चला और चंद्र पर जाए तो इंसान सोचता काफ़ी ज़्यादा है। और जुपिटर से चलने के बाद इंसान फैमिली मामले में काफ़ी टेंशन में रहता है। जुपिटर कहीं ना कहीं फैमिली टेंशन दर्शाती हैं और जुपिटर से माइंड रेखा चलने के बाद इंसान पारिवारिक मामले में काफ़ी समस्या, काफ़ी चिंता में रहता है। ये एक प्रॉब्लम है। और चंद्र पे जाने के बाद माइंड रेखा थोड़ा सा ज़्यादा इमेजिनेशन, ज़्यादा सोचता है। इट मीन्स कि ज़्यादा इमेजिन करते होंगे, क्योंकि चंद्र से चलने वाले इंसान ज़्यादा सोचते हैं और कभी कभार इरिटेशंस भी रह जाती है और डिप्रेशन के भी शिकार हो जाते हैं, गुस्सा भी जल्दी आ जाता है। ये दो तीन चीज़ प्रॉब्लम है। लेकिन माइंड रेखा प्रबल है तो इंसान दिमाग के काफ़ी पूर्ण होंगे। उसका हार्ट लाइन देखो, हार्ट लाइन पे काफ़ी आपको ब्रांचेस दिख रहे होंगे। तो ऐसी ब्रांचेस जब दिखे तो इंसान काफ़ी इमोशनल होता है और भावुक किस्म के इंसान होते हैं। लेकिन हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी चाहिए, जुपिटर पर गई है, ऐसे लोग रूटीन का फॉलो करने वाले इंसान होते हैं, रूटीन वाइज चलते हैं और कभी नागा नहीं करते। इट मीन्स कभी छोड़ते नहीं, कोई भी काम करते उसको ईमानदारी पूर्वक और रेगुलरिटी के साथ करते हैं। फिर इनके लक लाइन को देखो तो देखो इनका लक लाइन बचपन से तो ठीक नहीं चला, तो बचपन से परेशानी दिख रही है और इनके लक लाइन के साथ ही एक मोल भी था जो ketu mount पे बन रहा है, तो कहीं ना कहीं इनको बचपन में काफ़ी डिस्ट्रैक्शन शो करना, डिस्ट्रैक्शन शो कर रहा है और कहीं ना कहीं इस पीरियड में देखो लक लाइन का साथ ही नहीं है, तो इनका जो सोलह सत्रहवां वर्ष का आयु होगा वो काफ़ी तकलीफों भरा होगा बचपन से लेके। फिर उसके बाद इनका लक लाइन सत्रहवें अठारहवें वर्ष से थोड़ा ठीक ठाक चला, तो इनको भाग्य का निरंतर साथ मिल जाता होगा। अभी फ़िलहाल भी इनका लक लाइन ठीक चल रहा है इनके पाम पे, और ये लक लाइन ठीक ठाक चलते हुए सीधा लास्ट के अंत तक गया और कहीं ना कहीं इनका ब्रांचेस, एक ब्रांच आपका ये देख पा रहे हैं कि इधर साइड हल्का सा गया और एक ब्रांच इधर गया, तो ये दर्शाता है कि गवर्नमेंट फील्ड से योग आ रहे हैं, गवर्नमेंट फील्ड से सक्सेस के योग बन रहे हैं इनके पाम पे, क्योंकि इनका भाग्य रेखा देखो तो एक इधर आ गया और एक दोहरी भाग्य रेखा निकल के गवर्नमेंट फील्ड में गई, तो ये कहीं ना कहीं योग बना रही है कि आप गवर्नमेंट फील्ड से सक्सेस पा सकती हो, आप गवर्नमेंट फील्ड में जा सकती हो। फिर देखो एक गया सूर्य पर्वत, तो लास्ट पीरियड में फॉरेन के भी योग बन रहे हैं और इनका सवाल भी था कि क्या आगे चल के फॉरेन के योग आ रहे हैं इनके पाम पे, तो जी हाँ, आपके पाम पे आपकी जो लक लाइन है वो चंद्र पर्वत से चली है, तो योग बन रहे हैं फॉरेन संबंधी मामले के। आप फॉरेन के ट्रैवल में या फिर फॉरेन देखो विजिट के तो योग आपके पाम पे है फॉरेन के, लक लाइन से भी और यहाँ से भी, लक लाइन भी आपके चंद्र से गई है और लक लाइन का पोर्शन भी सूर्य mount तक गया है। उसके बाद इनके पाम पे मैं देखूँ तो इनके चंद्र को, तो चंद्र इनका मैं आपको जैसे दूसरे पिक से दिखाता हूँ, ये देखो इनका चंद्र जो है, इनका चंद्र और मंगल कर्व लिए हुए हल्का सा, लेकिन चंद्र इनका हल्का सा यहाँ पर फील होगा दबा हुआ है और कहीं ना कहीं चंद्र पर एक हल्की सी यहाँ पर क्रॉस की इंडिकेशंस भी है, यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको हल्की सी, ठीक है। तो ये थोड़ी बहुत डिप्रेशन में इंडिकेट करता है कि इंसान थोड़ा बहुत डिप्रेसिव रहता है अपने जीवन में, लेकिन चंद्र का पोर्शन भी हल्का सा आपको दबा हुआ फील होगा तो डिप्रेशन तो शो करा। तो मैं इसके लिए इनको कोई रेमेडी दूंगा जिससे काफ़ी हद तक इनको रिलीफ मिले। फिर इनके पाम पे देखूँ तो एक दो यात्राएं की लाइन बनी हुई है, तो ये यात्राएं दर्शाती हैं भागदौड़ी जीवन में रहेंगी। फिर उसके बाद इनके पाम पे देखूँ तो जैसा मैंने पहले बताया कि एक ऐसी लाइन, जब ऐसी कोई लाइन बनी रहे तो थोड़ी बहुत गुस्सा का नेचर रहता है जातकों में, क्योंकि कहीं ना कहीं ये माइंड रेखा से निकली हुई एक ब्रांच है जो हर्ट लाइन तक गई, तो कोई भी बात हर्ट हर्ट हो जाएंगी, गुस्सा ले लेंगे, टेंशन्स ले लेंगे अपने ऊपर, ये थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स रहती हैं। और इनका भाग्य रेखा काफ़ी स्ट्रांग है, देखो तो इनके पेड़ से एकदम कम दिखने वाला है और लास्ट तक गया। तो जब ऐसा दो तीन ब्रांच खुले तो आपको गवर्नमेंट फिर से सफलताओं के योग दिख रहे हैं आपके पाम से। और छोटी सी मनी ट्रायंगल बन रही है, तो ऐसे लोग पैसा जमा करना तो ज़रूर चाहेंगे और कहीं ना कहीं सफल भी होंगे, इनके काम निकल जाएंगे। लेकिन अब इनकी अभी की जो कंडीशन है वो ठीक नहीं है, क्योंकि इनको सब चीज़ अपने खुद से करना है, तो कम ही अमाउंट में, लेकिन ऐसे लोग पैसा जमा करना चाहते हैं और कहीं ना कहीं सफल भी होते हैं। और आगे चल के आपका जो एज दिख रहा है मुझे, वो आपके एज में प्रोग्रेस दिख रही है मुझे यहाँ से। तो अगर आप प्रयास करते रहोगी तो चांसेस हैं कि वो प्रोग्रेस हो आपके जीवन पर। और मनी ट्रायंगल भी छोटी सी मनी ट्रायंगल लक लाइन से बनी हुई है, तो कहीं ना कहीं पैसा जमा करने में भी आप सक्षम होंगे। अभी आपकी एज छब्बीस ही चल रही है, आगे चल के ज़रूर हो पाएंगे आप। तो एक चीज़ में एक इंडिके एक साइन छूट गया, मैं वो आपको दिखाना चाहूँगा इस पिक से। ये देखो, इनके जो माइंड रेखा हार्ट लाइन के बीच में कुछ इंडिकेशंस बने हुए हैं। तो ये जो इंडिकेशंस है ये दर्शाते हैं कैसे लोग प्रॉपर्टी बना पाते हैं अपने जीवन के तैंतीसवें वर्ष के बाद। प्रॉपर्टी के योग इनके पाम से दिख रहे हैं। और सन माउंट पे भी आप देखो तो इतनी बड़ी एक ट्रायंगल, एक स्क्वायर का फॉर्मेशन है, तो ये भी कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी रिप्रेजेंट करती है। और इनके एक चीज़ में और छूट पा रहा तो इनका क्रॉस भी बन रहा है जुपिटर पर। जो जब एक जुपिटर पर क्रॉस बने तो इंसान हंड्रेड परसेंट अपने जो फैमिली टेंशन है उसमें राहत को पाता है। तो I hope हमने इनके क्वेश्चन का आंसर किया हो। इनका जो मूल क्वेश्चन था, जी हाँ, गवर्नमेंट फील्ड के योग दिख रहे हैं, घर मकान के भी आप बना पाओगे, प्रोग्रेस चल रही है, बस प्रयास करना ना छोड़ो। और जो दो तीन डाउट्स हैं आपके पाम पे, जो दिक्कतें हैं, उनके लिए मैं कोशिश करूँगा आपको कुछ रेमेडी दो जिससे आपको काफ़ी हद तक रिलीफ हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब, प्यारे दोस्तों सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। धन्यवाद।